नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से अपने मोबाइल की Volume को 10 गुना ज़्यादा तक बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, आजकल के जो एंड्रॉयड फ़ोन होते हैं उनमें उनकी जो Volume होती है वो कुछ खास ज़्यादा नहीं होती, इसलिए हमें कभी ना कभी ये कमी ज़रूर लगती है और हम चाहते हैं कि काश हमारे फ़ोन की Volume भी ज़्यादा बढ़ने का कोई तरीका हमें मिल जाए। तो आज देखिए, हम आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताएँगे जो आपके मोबाइल की Volume को दस गुना ज़्यादा बढ़ा देगी। देखिए, आप ये एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं और नहीं तो हमने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप इसे वहां से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी और ओपन होने के बाद, और हम आपको एक ख़ास चीज़ ये भी बताना चाहते हैं दोस्तों, जितनी भी एप्लीकेशन होती हैं जो Volume बूस्टर का काम करती हैं वो सभी वर्क करती हैं, यानी कि वो सभी काम करती हैं। लेकिन अगर आप उन्हें नॉर्मल फ़ोन पर सुनेंगे तो आपको उसमें थोड़ा बहुत ही परिवर्तन दिखाई देगा। लेकिन जब आप इनको किसी दूसरे स्पीकर के साथ कनेक्ट करेंगे या किसी हेडफोन के साथ कनेक्ट करेंगे, उस वक्त इनका इम्पैक्ट जो होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। यानी कि अगर आपको इनका पूरा लाभ लेना है तो या तो आप अपने हेडफोन पे इसे कनेक्ट करके एक बार सुन के देखिए, या अगर आपके घर में कोई स्पीकर्स हैं आप उनके ऊपर भी कनेक्ट करके एक बार इसको ज़रूर देखिए, तभी आपको इसका अंदाज़ा होगा कि ये काम करती है या नहीं। ये आपके फ़ोन की स्पीड, जो आपके फ़ोन के स्पीकर की जो Volume है या आपके फ़ोन की जो Volume है उसको ये Boost कर पाती भी है या नहीं। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं किस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, इस तरह की एप्लीकेशन है, आपको इसका इंटरफेस ही दिख रहा होगा और देखकर ही आप थोड़े इंटरेस्टेड हो गए होंगे क्योंकि ये देखने में ही कमाल लग रही है। और दोस्तों आप यकीन मानिए, जब आप इसे अपने हेडफोन या फिर इसे अपने म्यूज़िक सिस्टम के साथ इसे कनेक्ट करके एक बार सुनेंगे तो आप भी चौंक जाएंगे। आपके जो फ़ोन की नॉर्मल Volume जो होगी और इस एप्लीकेशन को यूज़ करने के बाद जो आपके फ़ोन की जो Volume होगी उसमें काफ़ी अंतर होगा। तो देखिए, जब आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे, अब यहीं से आपको सारा काम करना है, ठीक है। आप जैसे गाने प्ले करते हैं, आप यहाँ से ही आप उसे प्ले कीजिएगा। आपको देखिए ऑप्शन ये दिख रहा है ऊपर प्ले बटन का। तो जैसे आप यहाँ पर प्ले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर डायरेक्ट गूगल प्ले जो है आपका ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से अपने जो भी सॉन्ग्स आप सुनना चाहते हैं आप यहाँ से डायरेक्ट उन्हें सुन सकते हैं। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर प्ले करके नहीं दिखा सकता क्योंकि ये यूट्यूब की जो कम्युनिटी गाइडलाइंस होती है उनके ये अगेंस्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमें बताया जाता है कि हम किसी भी तरह की कोई भी म्यूज़िक वगैरह हम नहीं चला सकते बिना परमिशन के, ठीक है। तो आप इस तरह से देखिए, मैंने जो आपको बताया था वहाँ से आप कोई भी गाना सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक सिंपली एक डायरेक्ट बटन दिख रहा है, यह है Boost का बटन। यहाँ पर आप टच करके Boost ऑन या Boost ऑफ कर सकते हैं।
Boost ऑन होते ही आपका जो फ़ोन की जो बेस होगी वो अलग ही तरह की हो जाएगी और जो उसका जो साउंड सिस्टम होगा वो थोड़ा अलग हो जाएगा। और जैसे आप Boost ऑफ करेंगे तो आपका फ़ोन जो होगा नॉर्मल Volume पर आ जाएगा, जो कि वो नॉर्मल Volume पर पहले से ही था। और जो आपको ये नीचे ये सर्कल दिख रहा है, देखिए जो मैं अभी घुमा रहा हूँ, इसे आप मिनिमम और मैक्सिमम करके अपने फ़ोन की या अपने सुनने के हिसाब से, अपने मूड के हिसाब से इसको आप सेट कर सकते हैं। आप इसको मैक्सिमम भी कर सकते हैं, इसको आप मिनिमम भी कर सकते हैं। इसका काम होता है आपके फ़ोन के बेस को बनाना। बेस जो होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है किसी भी म्यूज़िक लवर के लिए या म्यूज़िक सुनने वाले के लिए। जब तक बेस उसका अच्छा नहीं होगा तो आपको म्यूज़िक में मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ से आप उसके बेस को भी सेट कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको ये बटन बताया था, Boost के बटन से आप इसको ऑन या ऑफ़ कर सकते हैं। ये डायरेक्ट बटन है, इसी बटन से आपके जो फ़ोन की Volume है उसमें आप काफ़ी अंतर महसूस करने लग जाएंगे। और आप यकीन मानिए आपको काफ़ी अच्छा लगेगा जब आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करके अपने पसंद के अच्छे अच्छे गाने अपने हेडफोन या फिर अपने किसी स्पीकर के ऊपर कनेक्ट करके सुनेंगे। तो एक बार इस एप्लीकेशन को ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। मैंने इसका लिंक दिया हुआ है आपको डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। और ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और इसे लाइक कीजिए अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों अपने परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को Subscribe जरूर कीजिए या आपकी स्क्रीन के ऊपर Subscribe के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।